दो शब्द है एक दो द्रड संकल्प और दूसरा सफलता की कुण्जी यानि जिसका संकल्प द्रड होता है उसको सफलता अविश्य मिलती है संकल्प गिशे कहते हैं कि हम जो चिंतन करते हैं उस चिंतन के उपर स्थिर रहना उसके चिंतन के उपर devotion और dedication हो जाना उस चिंतन को समर्पित हो जाना और एक लक्षित हो जाना 24 गंटे हमारे सामने वही लक्षित रहे मान लेजिए कोई बच्चा 12th के अंदर पढ़ रहा है और उसने द्रड़ संकल्प कर दिया कि मुझे तो IIT की जो परिक्षा होती है उसके competition के अंदर निकलना है तो 12th के अंदर पढ़ता पढ़ता हर दश्टी के अंदर ये सोचेगा कि मुझे IIT किस तरीके से clear की जा सकती है उसके लिए वैसी पढ़ाई करेगा वैसा चिंतन करेगा कटिन प्रिश्रम करेगा और पूरी योजना बनाएगा उसको हम द्रड़ संकल्प कहते हैं द्रड़ संकल्प करने से क्या होता है कि हमारी शारी शक्ती एक जगे केंद्रित हो जाती है एक जगे केंद्रित होने की क्या अलाब है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने स्कूल के अंदर एक्सपरिमेंट किया प्रिज्म का प्रिज्म ए त्रिकोन आकार का होता है और बिल्कुल crystal clear होता है white color का होता है उसके एक किनारे से जो है सूरी की किन्ने प्रभाइद की जाती है तो reflection होकर के वह किरन जब prism के बाहर निकलती है तो वह एक जगे स्तिर हो जाती है और एक जगे उसके सारी concentration हो जाती है एक आगरता हो जाती है उस जगे पर अगर कागज का टुकड़ा रख दिया जाए तो कागज का टुकड़ा जल जाएगा क्योंकि जो सूरीज की किरनों का ताप है वो सब एक जगे केंद्रित हो गया एक जगे केंद्रित होने से वह कागज का टुकड़ा जलने लग गया उसी तरीके से जब हम ध्रण संकल्प करते हैं तो हमारी सारी कर्मजा उर्जा है एक जगे हमारे चिंतन हो जाती है बड़े-बड़े सादक लोग होते हैं वो कुंडलीनी जागरन करते हैं कुंडलीनी जागरन क्या होता है कि हमारी जो रीड की हड़ी है उसके अंदरे spinal cord है और रीड की हड़ी के नीचे वाला जो हमारा बिंदू है वो स्वास्ति केंदर कहलाता है और रीड की हड़ी के नीचे वाले केंदर के नीचे तालाब भरा हुआ है समुंदर भरा हुआ है उर्जा का समुंदर भरा हुआ है शक्ति का समुंदर भरा हुआ है नॉर्मल व्यत्ति अगर उस समुंदर की उप्योगिता नहीं समझता है तो भोग, विलास, एश, आराम, इंद्रिय सुख वगरा उसके अंदर उस सक्ति को क्षीन कर देता है और पसू पक्षी ऐसा ही करते हैं वो सारी शक्ति उसमें ख्षीन हो जाती है लेकिन मनुष्य एक सर्वस्थेस प्राणी है मनुष्य के पास में डेवलप्ट इंद्रिया है डेवलप्ट मन है, डेवलप्ट विजडम है डेवलप्ट हमारी इंटूशन है तो व्यक्ति अगर वो सोचे कि मेरी शक्ती नस्ट नहीं होनी चाहिए तो कुंडलीनी जागरन करते हैं कुंडलीनी जागरन के मात्यम से कुंडलीन जागरन कैसे की जाती है कि जैसे हमारा ब्लड प्रेशर नापने का जो धर्मामीटर होता है उसको हम जो है बॉल से दबाते हैं तो बॉल से दबाने से जो पारा है धीरे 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 उपर उड़ता है ठीक उसी तरीके से हमारी जो उर्जा नीचे जो शक्ती के अंदर पर है हमने गुदा को खीचा गुदा को खीचा सांस को भरा और जिस तरीके से पावर उपर चड़ता है उसी तरीके से वह एनरजी जो है स्पाइनल कॉर्ड के माद्यम से वह स्वास के साथ में होती हुई स्पाइनल कॉर्ड से जिसका एक कनेक्शन हमारे सहस्तर सार के अंदर है तो वहां आकर के हम छोड़ देते हैं और स्वास को नहीं स्वास कर देते हैं, स्वास को छोड़ देते हैं फिर स्वास बरा, जैसे ब्लेडर को दबाते हैं, गुदा को दबा करके स्वास को बरा, और वह शक्ती फिर स्पाइनल कौर्ट से उट करके, और यहां पर की जाती है इसको कई बार दोराया जाता है तो दीरे दीरे जो सक्ति का समुंदर है, सक्ति का जो तालाव है, वो शक्ति वहां से जो है, वो हमारे स्वास्तिक किंदर से हट करके, और यहां सैस्तरसार में आ जाती है, यह ग्यान का किंदर है, यहां पर आने से वो कंसंट्रेट हो जाती है, और व्यक्ति को एपसलूट ग ग्यान होता है कि एसे शादक से इस विश्व की भूत की भविश्य की वर्तमान की जड़की चेतन की कोई अवस्ता जो से छुपी हुई निरती है एपसॉलूट नॉलेज हो जाता है उसके बाद में कुछ भी प्राप्त करने का उसको सेश नहीं रहता है ये किस कारण हुआ कि कुंडलनी जागरण सारी शक्ति जो नीचे विर्त जाने वाली थी अब्रमचरिय में जाने वाली थी वो सक्ति को उठा करके सहसार ग्यान के अंदर पर ला गया है तो हमारा जो मैंड है जो जिसके अंदर ग्यान भरा हुआ है वो सारे हार्मोंस उसके डेवलप हो जाते हैं वर्तमान में व्यक्ति ग्यान का दो या पांच हिस्सा ही यूज़ करता है माइंड का लेकिन ये हमारी जो उर्जामा ग्यान की भर जाने के कारण व्यक्ति 95, 97, 98%, 100% तक जो है उस ग्यान के जो माइंड का जो हमारी ग्यान के जो हार्मों से उसका यूज़ करते हैं तो ध्यान करने में क्या होता है कि बाहिये साधनों से जो है हमारा सारा चिंतन, हमारी सारी सोच, हमारे सारे विचार है एक जगे आकर के टिक जाते एक आलंबन पर चाहे भगवान का किया, चाहे राम का किया, चाहे क्रशन का किया, चाहे मावीर का किया, जिसके फोटू के ऐसे प्रसन्नता हो जाती है और सरीर का रोम रोम आनन से पुलकित हो जाता है क्योंकि उस ध्यान की एक अगरते से होता है